नमस्कार दोस्तों, मैं रानू स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे और आपके इसी YouTube channel smart take में। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी आज हम आप सभी के लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहेगा। दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है upi payment से रिलेटेड। अगर आप किसी भी तरह के लेन देन के लिए upi payments का इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पर आपको पता होगा कि फोन पे के थ्रू पेटीएम या फिर गूगल पे या फिर किसी भी अदर ऐप में पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर upi id की जरूरत होती है उस पेमेंट ऐप की। तो यहाँ पर जैसे कि आपको पता होगा कि जैसे कि यहाँ पर PhonePe, Paytm, Google Pay, Amazon Pay, ICICI Pay सभी payments ऐप्स की अपनी एक upi id होती है। तो यहाँ पर NPCI द्वारा इसी चीज़ में एक बहुत बड़ा अपडेट देखने को मिला है। यहाँ पर अगर आप upi bhim पे चलाते हो तो यहाँ पर upi bhim पे में एक नया अपडेट आ चुका है, जिसके माध्यम से आप अपना upi id create कर सकते हो। अब यहाँ पर बहुत से लोग बोलेंगे कि upi id तो हर किसी ऐप में क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको पता होगा कि जैसे कि लेकिन यहाँ पर जैसे कि आपको पता होगा कि मान लीजिए अगर आप फ़ोन पे का upi id create करते हो तो वहाँ पर आपको नंबर्स या फिर नाम सब वगैरह देने के बाद at the rate Y B L या फिर आई बी एल जैसे सैम्पल्स का इस्तेमाल करना होता है लास्ट में। उसी तरीके से पेटीएम में भी करना होता है, उसी तरीके से गूगल पे में और उसी तरीके से और उसी तरीके से अदर upi payment app में भी करना होता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए bhim ऐप के अंदर NPCI द्वारा यहाँ पर आपको upi id बिना एट the rate बिना किसी सैम्पल के यहाँ पर बनाने का ऑप्शंस मिल रहा है, जिसमें जिसमें आप चाहो तो सिर्फ और सिर्फ अपने मोबाइल नंबर को ही अपना upi id बना सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप अपने मोबाइल नंबर को ही upi id बनाते हो तो यहाँ पर उस मोबाइल नंबर के थ्रू आप फिर चाहे फ़ोन पे हो, गूगल पे, किसी भी upi payment में बड़ी ही आसानी से पेमेंट कर सकोगे और पेमेंट ले सकोगे, ठीक है ना। अब दोस्तों चलते हैं bhim ऐप की तरफ, जहां पर हमें ये नई सर्विसेज देखने को मिलती हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने अपना Bhim UPI payment app open कर लिया है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो आपको नीचे की तरफ जो प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको चले आना है। इस पर आने के बाद जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला तो मोबाइल नंबर, अगर आप upi नंबर अपने मोबाइल नंबर को ही बनाना चाहते हो बिना एट the rate बिना एट the rate बिना किसी सिंबल का यूज किए, तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप किसी अदर नंबर को बनाना चाहते हो तो यहाँ पर सेकंड नंबर में जो ऑप्शन दिया गया है आठ से लेकर नौ डिजिट नंबर आईडी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप जो भी बनाना चाहते हो, जो भी आईडी वगैरह बनाना चाहते हो उसे टाइप कर सकते हो। यहाँ पर जैसे ही टाइप करोगे अगर वो आईडी अवेलेबल होगी तो यहाँ पर नीचे की तरफ देखिए this number is available लिखा आ जाएगा। यहाँ पर चेक अवेलेबिलिटी का राइट टिक यहाँ पर लिखा आ जाएगा। उसी के नीचे कुछ इंट्रोडक्शन भी लिखे रहेंगे, जैसे कि यहाँ पर शुड not start with, यहाँ पर फर्स्ट रूल दिया गया है कि यहाँ पर आप upi id बनाने के लिए जीरो नंबर का इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके बाद देखिए दूसरी शर्त यहाँ पर दी गई है कि लगातार थ्री कैरेक्टर का आप यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। यहाँ पर तीसरी शर्त दी गई है आठ से नौ अंक की आपकी upi id होनी चाहिए, ठीक है ना।
इसके बाद यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर दिए गए क्रिएट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर यहाँ पर सिंपली आपको राइट टिक करना है और क्रिएट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए आपका upi id सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट रजिस्टर्ड हो जाएगा। अब इस upi id का आप किसी भी यूपीआई ऐप में इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और बताई गई सारी डिटेल्स आपको समझ आ चुकी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूले। साथ ही साथ दिए गए इंस्टाग्राम आईडी पर ही फॉलो करें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।